UP में 79,000 सिक्षक भरती में आरक्षन घोटाला हिमाचल प्रदेश कॉंस्टेबल भरती परिक्षा में पेपर ली MP में नर्स भरती परिक्षा 2023 और प्राथमिक सिक्षक पात्रता परिक्षा में पेपर ली UPTET 2021 में पेपर ली यूपी पुलिस सिपाही भरती परिक्षा में पेपर लीग, यूपी समिक्षा अधिकारी परिक्षा में पेपर लीग, बीपी सी सिक्षक भरती परिक्षा में पेपर लीग, जेपी सी पीटी परिक्षा में पेपर लीग, नीट यूजी परिक्षा में पेपर लीग, और अब UGC NET की परिक्षा में भी पेपर लीग पेपर लीग की लिस्ट लंबी है इतनी लंबी की सरकार को लपेट के कूड़ेदान में फेक दे इतनी लंबी की नरेंद्र मोदी को उनके तक्त में लपेट के नीचे खीट दे पिछले 10 सालों में सैकडों परिक्षाओं के पेपर लीग हुए है अगर पिछले 5 साल की ही बात करें तो 43 भरती परिक्षाओं का पेपर लीग हुआ है इन पेपर लीग का सीधा सीधा आसर 1.75 लाक अभ्यात्म पर पड़ा नरेंद्र मोदी की सरकार में घोटाला, धंधली और पेपर लीग के कारनामों ने पूरी दुनिया का record तोर डाला है नरेंद्र मोदी की सरकार अब पेपर लीग के मामले में गिनीज बुक गे वर्लड रिकॉर्ड में भी अपना नाम दर्ज कराने जा रही है यह सचाई है और साथ में देश के साथ एक भद्दा मजाक थी है उस देश में जहां युवाओं की आबादी सबसे ज्यादा 65 पीस दी है नरेंद्र मोदी की सरकार पेपर लीक और भरती परिक्षा में धांदली करके युवाओं का भविश्य चौपट कर रही है क्या आप एक मिडल क्लास परिवार में पल बढ़ रहे युवा का दर्द महसूस कर पाएंगे दसवी के बाद कोचिंग कोचिंग में मोटी फीस पिता जमीन गिर्वी रखके अपनी संतान को पढ़ाता है परिक्षा होती है और फिर पेपर लीक की सूचना आ जाती है पेपर लीक रुकता कहा है बेटे की उम्र निकल रही है माबाप बेटे को पढ़ाई छोड़ कर शादी करने का दबाव बना रहे है सारे सपने सारी उमीदे सारी ख्वाईशे नरेंडर मोधी के शिक्षा माफिया ने खत्म कर डाली है क्या आप जानते हैं कि इन घटनाओं से युवा छात्रों के मस्तश्क पर उनके दिमाग पर कितना बुरा प्रभाव असर पढ़ रहा है हर आत्महत्या की खबरे आती हैं ये दर्द पियम मोधी और उनके मंत्री नहीं समझ पाए नरेंदर मोधी की पूरी क्याबिने अपने बच्चों को देश से बाहर पढ़ा रही है उनके बच्चे सरकारी स्फूल में नहीं पढ़ते, केंडरी विद्यालियों में नहीं पढ़ते देश में होने वाली सरकारी परिक्षाएं नहीं देते पिछले 10 सालों में मोदी ने देश के युवाओं और छात्रों का भविश्य और करियर पूरी तरह से बरबात हो दिया है ग्राजवेट, कोस्ट ग्राजवेट, MBA, PhD करने वाले छात्र चफरासी की नौकरी के लिए दर-दर की ठोकरे खा रहे हैं ये देश की सचाई है, पकोड़ा तर रहे हैं, लेकिन मोदी को इससे क्या है, क्या फर्क पड़ता है वो तो अपनी वावाही और चुना प्रचार में विजी है, हकीकत ये है कि ये सरकार, पेपर लीग सरकार बन चुकी है